HELLO STUDENTS, next हम डिस्कस करेंगे Miscellaneous Question number 13। देखो क्या कह रहा है यहाँ पर, ए एक्स प्लस बी की पावर एन और सी एक्स प्लस डी की पावर एम। यहाँ पर भी एक फंक्शन आपके सामने गिवन है, लाइक ये फंक्शन है आपके पास ए एक्स प्लस बी और इसकी पावर एन और सी एक्स डी की पावर एम, ठीक है। इसमें ये एक्चुअल में क्या हो जाएगा आपके पास as a u as a v, आपको पता होगा u into we के लिए हम जब डेरिवेटिव निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं यहाँ पर, पहले तो हम u का करते हैं, फिर v as it is रखते हैं, फिर प्लस v का करते हैं, u as it is रखते हैं। तो ये एज अ u और ये एज अ v हो सकता है। करो ए एक्स प्लस बी की पावर n जो है इसका पहले हम डेरिवेटिव निकालेंगे और सी एक्स प्लस डी की पावर m को एज इट इज रखेंगे, ठीक है। फिर प्लस फिर सी एक्स प्लस डी की पावर m को हम यहाँ पर जो है, अ, डेरिवेटिव निकालेंगे और ए एक्स प्लस बी की पावर n को हम एज इट इज रखेंगे। रख सकते हैं, बिल्कुल रख सकते हैं। अब देखो यहाँ पर इसका आपको क्या निकालना है, डेरिवेटिव निकालना है। तो फर्स्टली हम डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं, आपको फॉर्मूला रिकॉल होगा, मैं फिर भी यहाँ पे साइड में लिख देता हूँ, एक मिनट। यहाँ देखो मैं यहाँ पे एक फॉर्मूला लिख रहा हूँ आपके लिए, x की पावर n है, उसका फॉर्मूला होता है n x n minus one, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ भी आप अप्लाई करो इस चीज़ को। सबसे पहले ये n आगे आएगा, ठीक है, ए एक्स प्लस बी और इसकी पावर में से कम हो जाएगा। फिर अंदर वाले का भी डेरिवेटिव करना होता है, तो ए एक्स प्लस बी का कैसे करेंगे, ए एक्स है ही है ना, तो ए का तो ओनली ए हो जाएगा और एक्स का 1 हो जाएगा और इस बी का 0 हो जाएगा, हम लिखेंगे नहीं। नेक्स्ट देखो सी एक्स प्लस डी की power m as it is, यहाँ देखो इसका डेरिवेटिव करो, पावर एम आगे आएगी और ये सी एक्स प्लस डी और ये पावर में एम माइनस वन और ये सी एक्स का कितना हो जाएगा, ओनली सी हो जाएगा, एक्स का 1 होता है, डी का कितना हो जाएगा 0। अगला ए एक्स प्लस बी की power m as it is लिख देते हैं, ठीक है। अब आप फाइनली देखो हमारे पास क्या वैल्यू क्रिएट हो गई है, आ, ये हो गया N A A X plus B power में एन माइनस वन, फिर C x plus D power में एम, ठीक है, प्लस यहाँ देखो M C C x plus D power में एम माइनस वन और ये A x plus B power में एम, ठीक है, ऐसा ही है। अब हम क्या कर सकते हैं, ये एक्चुअल में आपका सॉल्व हो गया, इतना ही सॉल्व होगा। अब आप चाहो तो यहाँ पे कॉमन ले सकते हो, कैसे, A x plus b n minus one अगर मैं इसमें से कॉमन निकाल सकता हूँ क्या, और यहाँ पर देखो a c x plus d की पावर क्या है, एम है, और यहाँ पर क्या दे रखा है, सी एक्स की पावर एम माइनस वन दे रखा है, मतलब कि हम इसमें से ये वाली वैल्यू कॉमन निकाल सकते हैं, बिल्कुल कॉमन निकाल सकते हो। तो दो टाइप की वैल्यूज आपके पास कॉमन बच जाएगी। एक सेकंड रुकना, ये एन है, यहाँ पे मैंने एम लिख दिया शायद गलती से, इसको सही कर लो आप, ये पावर में एन है, ये पावर में एन है, ये पावर में एन है, ठीक है। अब देखो मुझे ये वाली वैल्यू इसमें से मान लो कॉमन निकालनी है, ठीक है, और ये वाली सेम वैल्यू मुझे सी एक्स प्लस डी की value m minus one common निकालनी है। तो कॉमन कैसे निकालेंगे, इमेजिन करो ये एम एन माइनस वन का मतलब क्या है कि ये वैल्यू एक नीचे भी है इसके, यही है इसका मतलब। तो यहाँ पर एन माइनस वन नहीं है मेरे पास, तो एक काम करो इस वैल्यू को पहले मल्टीप्लाई कर दो ए एक्स प्लस बी ऊपर और ए एक्स प्लस बी नीचे वैल्यू से ना। अब देखो ये वाली वैल्यू एंड ये वाली वैल्यू दोनों को मिला के हम एन माइनस वन बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। यहाँ पर एक काम करो, यहाँ पर मुझे क्या करना है, सी एक्स प्लस डी की power m minus one common निकालना, लेकिन यहाँ पर ओनली एम है, तो वन नीचे कैसे बनाऊंगा मैं, इसको आप मल्टीप्लाई कर दो सी एक्स प्लस डी ऊपर से और सी एक्स प्लस डी नीचे से। अब देखना आपसे क्या होगा, मैंने केवल इसमें से कॉमन निकाला है ए एक्स प्लस बी की पावर एन माइनस वन और सी एक्स प्लस डी की power m minus one common निकाला। अब देखना आप, यहां से ये वाली चीज एज इट इज बच गई आपके पास एन ए, ये मैं कॉमन निकाल चुका हूं इसमें से, है ना, और ये भी कॉमन निकाल लिया, लेकिन ये कॉमन नहीं निकाला। अब आप इसको गौर से देखो, सी एक्स प्लस डी की पावर एम और नीचे एक और आपके पास सी एक्स प्लस डी की पावर वन है, इन दोनों को मिला के अपन एम माइनस वन बोल सकते हैं। तो मैंने कॉमन निकाल दिया, तो बचा क्या आपके पास, सी एक्स प्लस डी बचा, कितना बचा, सी एक्स प्लस डी बच गया आपके पास, ठीक है, गॉट इट। यहाँ देखो, यहाँ पर m c as it is है, ये सी एक्स प्लस डी इसमें से एम माइनस वन कॉमन निकल चुका है, और यहाँ देखो ए एक्स प्लस बी की पावर एन और नीचे ए एक्स प्लस बी की पावर वन, इन दोनों को मिला के एन माइनस वन बोलते हैं, तो ये मैं कॉमन निकाल दिया, तो बच क्या गया मेरे पास, ए एक्स प्लस बी। बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या, क्या हो गया इसको, अरे भाई चल जाए यार, एक सेकंड यार, क्या हो गया इसको, हाँ ठीक है। अब मुझे बताओ इसमें क्या डाउट है आप लोगों को। ये आपके पास एफ डैश एक्स निकल के रेडी हो गया। अब आप चाहो तो उसको ओपन कर सकते हो, N A C x N A D plus M C A x चाहो तो ओपन कर सकते हो, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये आपका हो गया complete solution for miscellaneous question number thirteen.